तो Hello friends, कैसे हो आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, क्या आपका फ़ोन भी स्लो चलता है? क्या आपका इंटरनेट भी धीरे काम करता है? और क्या आपके मोबाइल की परसेंटेज भी जल्दी ख़त्म हो जाती है? क्या बैटरी पावर जल्दी ख़त्म हो जाता है? तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर देखिएगा, आप लोगों को समझ आएगा कि आप लोग अपने मोबाइल की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हो। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आप लोगों को दो ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूँ जो ऑन करने के बाद, जो सेट करने के बाद आपके मोबाइल की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। आपकी मोबाइल की बैटरी पावर भी बढ़ जाएगा और आपका mobile fast चलने लगेगा और इंटरनेट भी अच्छे से काम करने लगेगा। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए मैं कर लेता हूँ वीडियो को स्टार्ट और आप लोगों को बताता हूँ कि ये दोनों सेटिंग आपको कहाँ और कैसे करनी है अपने मोबाइल फ़ोन में। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, हम लोग अपने मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। मोबाइल की स्क्रीन पे आने के बाद सबसे पहले हम लोगों को क्या करना है, अपने मोबाइल के सिक्योरिटी वाले ऑप्शन को ऑन करना है। इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस हम लोगों के सामने शो होता है। उसके बाद हम लोगों को ये जो डाटा यूजेज वाला आइकन दिखाई दे रहा है, सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कर देने के बाद ये जो रिस्ट्रिक्ट डाटा यूजेज हम लोगों को दिखाई दे रहा है, सिंपली हम लोगों को इस पर क्लिक करना है। और इस पर जब हम लोग क्लिक करेंगे तो हम लोगों के पास जितनी भी हमारे मोबाइल में ऐप्स है वो सब ऐप्स सामने आ जाएगी हमारे। तो दोस्तों, यहाँ आने के बाद आप लोगों को क्या करना है, बाई चांस अगर आप लोगों के मोबाइल में आप लोगों को डाटा यूजेज का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप लोग अपने मोबाइल की सेटिंग में जाकर वहाँ से ढूंढ सकते हो, तो आप लोगों को ये डाटा यूजेज का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ आने के बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, इसमें हम लोगों को सारी एप्लीकेशन दिखाई देती है जो एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं करते हो या जो एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं करते हो जिसमें इंटरनेट का कोई काम नहीं है, आप उसका इंटरनेट बैक साइड से बंद कर सकते हो। जैसे ये कीबोर्ड है, कीबोर्ड का आप ऑन है, मैं तो बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ ही रखता हूँ, ज़्यादातर एप्लीकेशन का मैं इंटरनेट बैकग्राउंड से ऑफ ही रखता हूँ। तो जैसे ये कीबोर्ड का ऑन है तो आपको इसको ऑफ करना है तो आपको इसको ऑफ कर देना है। जैसे कलर का एक ऐप्स है मेरे पास, इसमें इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं है, तो अगर आप लोग इसका भी ऑफ़ करना चाहते हो तो इसका ऑफ़ कर सकते हो। तो जैसे अब ये ऑफ़ है, मैंने इसको ऑन कर दिया है, इसी तरह से यहाँ से ऑफ़ कर सकते हो। इसी तरह बहुत सारी ऐप्स होती हैं हमारे मोबाइल्स में जिनमें हमें इंटरनेट की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी उनका बैकग्राउंड से इंटरनेट डाटा ऑफ़ करना चाहते हो तो यहाँ से आप लोग उसको ऑफ़ कर सकते हो। तो दोस्तों, इतना करने के बाद आप लोगों को बैक आ जाना है। ये हम लोग बैक आ गए। इसके बाद सेटिंग, तो दोस्तों दूसरी सेटिंग करने के लिए हम लोगों को क्या करना है, हम लोगों को सिंपली अपने मोबाइल की सेटिंग पे क्लिक करना है और सेटिंग को खोल लेना है। जैसे हमारी सेटिंग खुल जाती है, कुछ इस तरह का इंटरफेस हम लोगों के सामने शो होता है। तो दोस्तों इसमें हम लोगों को क्या करना है, ये एडिशनल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और इसमें जाने के बाद हमारे मोबाइल में ये जो डेवलपर ऑप्शन हमने ऑन किया है इस पर क्लिक करना है। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि डेवलपर ऑप्शन को किस तरह ऑन किया जाता है तो दोस्तों ये ऑन करने के लिए आप लोगों को सिंपली क्या करना है, अपने मोबाइल के अबाउट सेक्शन में जाना है। अबाउट सेक्शन में जाने के बाद ये जो M I U I version लिखा हुआ है, सिंपली इस पर आपको दो से तीन बार क्लिक कर देना है। तो ये इससे आपका डेवलपर ऑप्शन मोबाइल में ऑन हो जाएगा। तो डेवलपर ऑप्शन ऑन होने के बाद आप लोगों को क्या करना है, डेवलपर ऑप्शन को पे क्लिक करना है और इसको ऑन कर लेना है। तो इसको ऑन करने के बाद दोस्तों आप लोगों को इसमें क्या करना है, सिंपली डाउन साइड जाना है। ध्यान से देखना दोस्तों, ये जो विंडो एनिमेशन स्केल का हम लोगों को सिंपली दिखाई दे रहा है, आप लोगों को सिंपली इस पर आना है। बाय डिफ़ॉल्ट ये पाँच एक्स पे सेट होता है, तो आप लोगों को क्या करना है, इसको ऑफ कर देना है। उसके बाद दोस्तों ये ट्रांजेक्शन एनिमेशन स्केल है, आप लोगों को इस पर क्लिक करना है और इसको भी ऑफ कर देना है यहाँ से। उसके बाद दोस्तों ये एनिमेशन ड्यूरेशन स्केल है, आप लोगों को सिंपली इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करके इसको भी ऑफ कर देना है। तो दोस्तों ये दो सेटिंग हो गई हमारे मोबाइल में। ये दो सेटिंग ऑन कर देने के बाद हमारे मोबाइल में हम लोगों का इंटरनेट भी अच्छे से यूज होने लगेगा, फास्ट इंटरनेट चलने लगेगा, मोबाइल भी फास्ट चलने लगेगा और दोस्तों बैटरी पावर भी सेव हो जाएगा। यानी कि जितनी बैटरी हमारी पहले चलती थी उससे कई गुना ज़्यादा हमारी बैटरी का परसेंटेज बढ़ जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय।